दोस्तों नमस्कार मैं हूं सुरेश और आप सभी लोग भी एक रहा है टेक्टाल एडवाइजर दोस्तों आज हम आपके साथ में डिसकस करेंगे डवल लिप्ट एंड सिंगल सरेंडर यकाड के बारे में तो इसके पहले कि मैं डिसकसन शुरू करूं मैं आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप सभी लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और साथ में साइड में लगा होगा वैल आइकन का बटन जरू दवाईए जैसे कि मेरे आने वाले अब तो दोस्तों डिसकसन शुरू करते हैं जैसा मैंने आपको पहले बताया आज की डि द favor закat ka वर्क निश्चीमस का कर्या होता है वहह जू इसके पहले में आपको बताता हूं की जो हमारा सबस्कुर्द संगल जलंडर जाकाड तो वह ड्यारीवन से किस तरीके शहां होता है मतलब दोनों में difference क्या होता है तो गाइस मैंने अपने लास्ट वीडियो में discuss किया था मैंने आप तो बताया था single lift and single cylinder jacquard के बारे बीडिए तो जो हमारा single lift single cylinder jacquard होता है तो उसमें क्या होता है कि जितने rpm पर आपकी loom चलती है उतने rpm पर आपका jacquard चलता है मतलब जacquard के पूरे एक round में सिर्फ एक बार set formation होती है जबकि double lift single cylinder jacquard के अंदर loom का एक round होगा तो jacquard का आधा round होगा मतलब jacquard के complete एक round के अंदर आपके loom के उपर दो बार set formation होता है पहला अंतर तो यह हो गया गैस यदि आपके loom के उपर double lift and single cylinder jacquard लगा हुआ है तो आप अपने loom को ज्यादा rpm पर चला सकते है और आपके jacquard के अंदर wear and tear भी नहीं होगा क्योंकि आपका jacquard double lift होने के बएसे आधी speed पर चलेगा तो आप loom के rpm बढ़ा सकते हैं जो हमारा single acting या single lift single cylinder jacquard होता है उसके अंदर bottom close setting होती है और जो हमारा double lift and single cylinder jacquard होता है उसके अंदर center close setting होती है guys एक difference और होता है जो हमारा single lift single cylinder jacquard होता है तो उसके अंदर जब loom के पर beating होती है तो आपका side open होता है मतलब धागे एक दूसरे को cross नहीं करते हैं तक तक बड़ जो हमारा double lift and single cylinder jacquard होता है इसके अंदर beat up से पहले ही आपके धागे होते हैं एक दूसरे को cross कर जाते हैं तो इससे क्या होता है कि जो आपका hell of the cloth होता है या जो last inserted pick होता है वो आगे की तरब नहीं भागता है तो यही रीजन होता है कि आप अपने loom के उपर सेम कर्स तक्सिल पर है जब आप double lift and single cylinder jacquard के उपर कोई कपड़ा बना रहे होते हैं तो वहाँ पर picks per inch आप जाधा ले सकते हैं single lift, single cylinder jacquard की तुल नाम है तो यह तो हुए जो main difference होते हैं आपके single lift, single cylinder jacquard और double lift, single cylinder jacquard के बीच में अब गाइस मैं आपको बताता हूं structure of double lift and single cylinder jacquard मतलब double lift and single cylinder jacquard की संरचना तो कौन-कौन से part होते हैं और किस तरीके से arrange होते हैं वहाँ पर तो गाइस देखिए यह जो हमारा double lift, single cylinder jacquard होता है इसके अंदर दो ग्रिफ लगा जाते हैं single lift, single cylinder के अंदर सिर्फ एक ग्रिफ होता है वही up and down moment करता है बट यहाँ पर आपके दो ग्रिफ होते हैं figuring capacity होती है तो उस figuring capacity से आपको just double number of hooks अपने jacquard के अंदर लगाने पड़ते हैं जाकाड है वो double lift and single cylinder jacquard है तो वहाँ पर आपको 400 की जगह पर 800 hooks लगाने पड़ेंगे क्योंकि आपके double lift, single cylinder jacquard के अंदर दो hooks मिलकर एक धागे को up and down का movement देते हैं तो guys यह बहुत ध्यान देने वाली बात है अब guys यह जो हमारा पूरा schematic diagram है double lift and single cylinder jacquard का तो इसके अंदर हमने आपको side view दिखाय हुआ है तो जब आप किसी भी jacquard का side view देखे के तो आपको क्या क्या दिखाई पड़ेगा guys आपको एक तो hook दिखाई पड़ेंगे आपको needle दिखाई पड़ेंगे और आपको इधर pattern cylinder दिखाई पड़ेगा और यहाँ पर आप देखेंगे तो यह जो link है यह दिखाई पड़ेंगे आपको neck cord दिखाई पड़ेंगे, आपको harness cord दिखाई पड़ेंगे, cover board दिखाई पड़ेंगा, आपके जो head wire हैं वो दिखाई पड़ेंगे और link को दिखाई पड़ेंगे, तो guys मैं उपर से शुरू करता हूँ, यह आपका गृफ होता है, तो गृफ के उपर knife fit होते हैं, और दो knife use किये जाते हैं, 8 knife एक ग्रियस में fit होते हैं, और दूसरे वाले art knife आपके दूसरे वाले grip में fit होते हैं और जब आपकी jacquard rotate करती है तो यह जो knife होते हैं वो जब up and down करते हैं तो एक दूसरे को cross करते हैं और एक दूसरे के just opposite चलते हैं मतलब एक grip या एक knife जब उपर जा रहा होता है तो दूसरा वाला जो grip होता है वो नीचे जा रहा होता है यह यह कहलेजिए कि जब आपका एक grip bottom dead center पर होगा तो आपका दूसरा वाला grip top dead center पर होगा और आजा round लेने के बाद में जो उपर था grip वो bottom dead center पर जाएगा और दूसरा वाला जो नीचे था वो top dead center पर चला जाएगा मतलब एक reciprocating motion होती है तो guys जब आपका जैकाड घूमता है तो grip up and down करते रहती है guys यह hook हो गए आपके यह आपका knife हो गया अब यहां पर आईए यह क्या है guys आपकी यह needle है और यह needle के पीछे एक spring लगी होती है यह spring box के अंदर लगी होती है और यह needle होती है जो जगह से bend होती है मतलब double kink needle होती है यह देखिए एक kink की है एक kink की है तो kink कह लीजिए आप bend कह लीजिए आप eye कह लीजिए जो आप चाहें कह सकते हैं बट जो जगह पर होती है तो इसका मतलब यह हुगा कि आपकी जो needle होती है जकार्ट चलेगा और यह जो आपका हुप होता है तो हुप का जो नीचे वाला शिरह होता है यह नीचे वाला सिरह है यह डवल एंड ऑफ होक्स है मलब इस तरीके से से यह बैं मैंड भुन होगे फिर यहां पर जाके यह ग्रेट के ऊपर या ग्रेड के ऊपर तो sufficient saute grad होती है तोMatt 对 Luther adiate penalty उपार आपका का नीचे वाला rzyण यहां पर रेस्ट करता है अब ग्रेड से जब आपका होग नीचे की तरह बहता यहां है तो दोनों हुक के दीचे वाले शरूं को एक link की साहिता से पेर किया जाता है मतलब जोड़े मैं बनाए जाता है गाइस देखिए यह लगा हुआ है एक link तो दोनों हुक आपस में जोड़े हुए हैं तो यह link हो गए तूसरे से अब इस link से एक नेक और लगी होती है तो ऑर नेक और नीचे की तरह बहुती है तो वह एक स्रे होती हो दे cuánt की तरव से आती है तो आपके अपके हार्नेश के नीचे वाले स्रे हिल्ड वायर के साथ में एक लिंगो लगा होता है लिंगो एक डेड़ वेट को कहते हैं तो आपके हिल्ड वायर के नीचे वाले पॉर्शन में कनेक्ट होता है गाइस यहां पर दिखिए यह आपका नीडल वॉक्स है तो यहां से नीडल आपके भाहर निकले रहते हैं और इस इस needle box के just सामने एक pattern cylinder लगा होता है और इस pattern cylinder के उपर एक punch card होता है तो वो mount किया जाता है और यह pattern cylinder होता है यह rotate करता है कब करता है जब आपका जब card चलता है तो यह pattern cylinder आपके hooks को select करने में बहुत महत्वून भूंका निवाता है तो गाइस यह तो हुआ आपका structure of double lift and single cylinder jacquard गाइस अब मैं आपको बताता हूँ working principle of double lift and single cylinder jacquard मतलब जो आपका double lift और single cylinder jacquard होता है उसका work करने का या काम करने का क्या सिध्धानत होता है या आपके hooks किस तरीके से select होते हैं और आपके धागे किस तरीके से उठते हैं तो गाइस मेरे वीडियो के साथ मैं अन्तग जरूर बने रहे है तभी आपको यह सारा topic अच्छे तरीके से clear होगा मैं आपको step by step double lift and single cylinder jacquard की working बताता हूँ गाइस यह जो double lift and single cylinder jacquard होता है तो इसके अंदर क्या होता है कि आपकी जो loom जब दो round लेती है मतलब loom के जब दो revolution होते हैं तो आपके double lift and single cylinder jacquard का एक revolution होता है इसका मतलब यह हो गया कि आपके jacquard का एक revolution और आपकी bottom sharp का जो revolution होगा एक तोनों बरावर होते हैं मतलब bottom sharp का rpm और jacquard का rpm आपको बरावर रखना है क्योंकि आपके double lift and single cylinder jacquard के अंदर jacquard के एक round होने पर आपका दो बार sad formation होता है तो गैस क्या करते हैं एक sprocket wheel हम bottom sharp पर mount करते हैं और same number of teeth का एक sprocket wheel हम jacquard sharp पर mount करते हैं तो दोनों sprocket wheel को एक chain की साहता से connect कर देते हैं अब जैसे ही आपका loom operate होता है या loom चलना चालू होता है तो आपकी जब bottom sharp गूंती है तो bottom sharp और आपका jacquard sharp chain और sprocket के थुरू एक दूसरे से connect होते हैं तो इस तरीके से आपका jacquard भी machine के साहते हैं rotate करना चालू कर देता है अब guys जो आपके grip होते हैं तो मैंने आपको बताया कि जो हमारा double lift and single cylinder jacquard होता है उसके अंदर दो grip use किये जाते हैं मतलब ऐसे माल लिए कि एक grip आप even pick के लिए use करेंगे और दूसरा वाला grip आप odd pick के लिए use करेंगे तो guys क्या होता है एक grip हो गया आपके odd pick के लिए जैसे कि 1,3,5,7,9,11 और दूसरा grip हो गया आपके even pick के लिए जैसे कि 2,4,6,8,10,12 and so on तो जब आपका यकार चलता है तो जो आपका even pick वाला grip है माल लिए उसकी top position है तो जो odd pick वाला grip होगा उसकी बिलकुल lowest position होगी तो guys जब आपका कोई सावी grip चाहे वो even pick वाला grip हो चाहे वो odd pick वाला grip हो जब वो bottom dead center पर आ जाता है मतलब जितना उसको नीचे की तरफ आना है वो आ जाता है तो नीचे की तरफ कर आएगा जब आपका जो hook होता है यह आप देख रहे हो जब यह grid के उपर rest करता है तो माल लिजिए कि आपका जो grip है नीचे की तरफ पूरा लगबक आ चुका है तो क्या होता है guys कि यह जो hook होते हैं तो इनसे थोड़ा सा नीचे आता है जिससे कि आपका hook जो select होना हो हो जाए और जिसको पीशे की तरफ deflect होना है वो disengage हो जाए तो जैसे ही आपका grave bottom dead center पर आता है उसके बाद में फिर आपका selection होता है तो guys यह आपका pattern cylinder है pattern cylinder क्या करेगा guys इसको push करेगा आपके selection needle है उनके front end को push करता है तो जैसे ही आपका needle push होता है तो चुकि जो आपके hook होते है यह आपके hook है वो needle left hand side में चली जाएगी इस picture के माध्यम से वो left hand side की तरफ जाएगी तो यह push करेगा जहां पर hold नहीं होगा needle आपकी left hand side की तरफ जाएगी और जब left hand side की तरफ जाएगी तो चूंकि आपके needle के साथ में आपका hook engage है यह देखिए यहां पर तो यह आपका hook भी पीशे की हट जाएगा या knife से disengage हो जाएगा और ऐसा place card के अंदर जहां पर आपने hole punch किया है तो जब आपका cylinder प्रेस करेगा needle के front end को तो वो needle आपके card पर hole होने की वज़े से perforated pattern cylinder के hole के अंदर प्रवेश कर जाती है और तो guys needle enter होने से क्या होता है कि आपका जो needle है वो push नहीं होगा cylinder के द्वारा मतलब left hand side की तरब नहीं जाएगा और जब left hand side की तरब नहीं जाएगा तो आपका hook आपके knife के ऊपर आ जाएगा या यह कह सकते हैं कि knife के साथ में engage हो जाएगा अब guys आपका jacquard continuously rotate कर रहा है मतलब आपके जो grip है वो reciprocating motion कर रहा है आप and down movement कर रहा है तो जो hooks आपके knife के ऊपर engage हो जाते हैं वो grip उपर की तरब उन hooks को ले जाती है अब guys देखिए आगे क्या होता है मैंने जैसा आपको बताया कि grip आपके hooks को उपर ले गई जो select हुए थे उनको उपर ले गई तो जब वो hooks top कर पहुंचते हैं या grip top पे पहुंचते हैं तो आपका जो end होता है या जो आ अपने top position तक पहुंच जाता है मतलब जहां पर set की line होती है top वहां तक वो पहुंच जाता है guys इस period में क्या होता है कि जो दूसरी वाली grip थी वो bottom dead center पर आ जाती है और जैसे ही वो bottom dead center पर आती है तो guys क्या होता है कि जो हमारा pattern cylinder है यह अपनी position बदलता है मतलब next pick आ जाता है और next pick आके फिर हमारा pattern cylinder needles को push करता है और push करने पर क्या होगा कि जो hook है तो वो design के साफ से select हो जाएंगे जहांपर hole होगा वो select हो जाएगा और जहांपर hole नहीं होगा वो select नहीं होगा पीछे की तरफ हड़ जाएगा तो guys क्या होगा कि जो नीचे आपकी grip आई थी तो knife के उपर आपके वो hook engage हो जाएंगे जो आपके design में punch किये गए है अब guys जो आपकी grip उपर थी वो नीचे की और आना चालू होती है और जो नीचे थी वो उपर की और आना चालू होती है तो इस time पर क्या होता है guys suppose कि यह य यह वाला hook नीचे था तो क्या होगा कि यह नीचे आ रहा है और यह उपर जा रहा है तो जितना यह नीचे आ रहा है उतना यह उपर जा रहा है धागा थोड़ी दर के लिए हो सकता है जो उपर था वो नीचे की तरफ आए वो थोड़ी सी distance के लिए नीचे आएगा बट जै ये वाला होक ले जा रहा था फिर ये वाला होग ले जाएगा क्यूंकि फिर नीशे की तरह बार आ यहां पर यहांन पहल नहीं होगा तो फिर यह नीशे आ जाएगा तो इस तरीके से आपके hook select होते हैं और up down movement भी करते हैं गाइस यह जो आपका spring box होता है इसके अंदर spring लगे होते हैं तो हर needle के पीछे एक spring लगे होती है और वो आपके needle को cylinder के direction में push करने की हमें सा कोशिस करती रहती है यह जो यहाँ पर spring है वो needle को इधर की तरफ cylinder की तरफ push करती है गाइस यह जो आपका पेर लिंक है तो इससे आपकी neck cord जूड़ी है और next cord से आपका harness cord जूड़ा है तो जब आपका hook उपर की तरफ जाता है तो harness उपर की तरफ move करता है और harness जुड़ा हुआ है आपके हीलड वायर के साथ में तो हील वायर भी उपर जाता है यह जो हमारा जयकार्ड है double lift and single cylinder जयकार्ड तो यह negative mechanism होता है तो जयकार्ड के अंदर हुप को नीचे लाने का कोई mechanism नहीं लगा होता है तो फिर हमें क्या करना पड़ता है अपने heel wire के नीचे एक lingo लटकाना पड़ता है लिंगो क्या होता है यह dead weight होता है तो यह जो lingo होता है आपके hook को नीचे की तरब लाने का काम करता है गाइस यह जो आपका intangle होने देता है गाइस यह जो harness नीचे की तरब आती है तो comber board के hole से pass होती है तो comber board का भी यही काम है यह आपके harness को अपनी position में रखता है एक harness को बगल वाली harness से या पीशे वाली harness से cross नहीं होने देता है तो गाइस इस तरीके से आपका जो double lift and single cylinder jacquard होता है वो बर्थ करता रहता है तो गाइस इसका advantage मैंने आपको पहले भी बता दिया और अभी भी बता देता हूं तो गाइस इसमें सबसे बड़ा advantage यह होता है कि आपके loom के उपर rpm बढ़ जाते हैं मतलब आपके loom की productivity बढ़ जाती है तो उससे आपका जो weaving cost होता है वो भी घड़ जाता है तो गाइस तरीके से मैंने आपके साथ मैं तीन बात ने discuss की एक तो हमने difference बताया single lift single cylinder और double lift and single cylinder जकाड के बारे में और हमने आपको structure बताया double lift and single cylinder जकाड का और हमने working principle भी आप सभी लोग के साथ में discuss किया double lift and single cylinder जकाड का तो गाइस देखके बताये मेरा वीडियो कैसा लगा यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो आप like का बटन दबाएं अपने दोस्तों म किया है तो कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए साथ साथ में साइड में लगा हुआ बटन दबा दीजिए जिससे कि मेरे आने वाले अब तुम वीडियो के नोटिफिकसन अब तक पहुंचते रहें वीडियो देखने के लिए धन्वाद